वेलकम फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आप लोगों को टेंशन फ्री करने के लिए बनाया है, क्योंकि मैंने ये पाया है कि जब से कोरोना कोविड 19 आया है, हर स्टूडेंट के पढ़ने की सोच में काफ़ी बदलाव आ गया है। विशेष रूप से जब दो साल से उनकी स्टडी काफ़ी प्रभावित हुई है, यहाँ तक कि कई बच्चों ने काफ़ी स्टडी की, खूब मेहनत की, लेकिन जब पेपर का टाइम आता है या उसके पहले जब सिलेबस आता है तो जो पार्ट उन्होंने पढ़े थे उन पार्टों को, उन चैप्टर्स को हटा दिया जाता है। कई बच्चे जो पहले से ही पढ़ाई शुरू कर देते हैं उनके साथ सबसे ज़्यादा अन्याय होता है, क्योंकि वो पूरे साल मेहनत करते हैं, वो मई जून से पढ़ाई शुरू कर देते हैं, मार्च में पेपर होगा, अप्रैल में पेपर होगा, तो हमें वो पहले एडवांस चलते हैं और काफ़ी मेहनत करते हैं, लेकिन बाद में उनके साथ में ऐसा होता है कि जो उन्होंने पढ़ा था उसे हटा दिया गया है या फिर एग्ज़ाम ही नहीं हुआ और उनको उन मार्क्स से संतुष्ट करना पड़ा जो शायद वो और अच्छा कर सकते थे और अच्छा ला सकते थे। वे ऐसा सोचकर आगामी जो कक्षाएं हैं, जब वो आगे प्रमोट होकर जाते हैं तो आगामी कक्षाओं में भी एक डर उनके पैदा हो गया, मैं क्या पढ़ूं, अभी इसको पढ़ लूँगा, क्या पता आगे फिर ये चैप्टर हट जाए या फिर ये जो मैंने तैयारी की है सब बेकार हो जाए। और इसी पेशो पेश में वो बिल्कुल हाथ पर हाथ धरे बैठे रहते हैं और समय निकलता जाता है। ऐसा दो साल से हो रहा है और हर स्टूडेंट जो पढ़ने में रुचि रखता है वो हर स्टूडेंट बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गया, काफ़ी ज़्यादा तनाव में आ गया। तो फ्रेंड्स, मैंने ये वीडियो आप लोगों को उन सब चिंताओं से मुक्त करने के लिए और आपके करियर पर, आपके फ्यूचर पर ध्यान देने के लिए बनाया है। सबसे मुख्य बात यह है कि समय हमेशा एक जैसा नहीं होता है। कोविड आया है तो इसे जाना भी पड़ेगा और हम सब स्वस्थ रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे और हमारी पढ़ाई बराबर चलती रहेगी। पहला जो कदम है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप अपनी सोच को सकारात्मक करें, आप पॉजिटिव सोचें, अर्थात आप ये सोचें कि आने वाला वक्त है, आगे आने वाला जो वक्त है वो अच्छा होगा, वो बुरा नहीं होगा। यानी जो समय गुजर चुका है, जो बुरा वक्त गुजर चुका है, वैसा वक्त अब नहीं आएगा। जो भी होगा वो सब अच्छा होगा।
दूसरा, हम जो पढ़ रहे हैं ये बात अलग है, सरकार कब सिलेबस देती है, कब आपको चैप्टर्स बताती है, और इसी पेशो पेश में कई बार चार महीने निकल जाते हैं, तीन महीने निकल जाते हैं, पाँच महीने निकल जाते हैं, और फिर आपको तीन महीने का समय दिया जाता है। अब आप तीन महीने में, चार महीने में वो कोर्स जो आप आठ महीने पहले पढ़ना चाह रहे थे, आपके लिए वो समय जो निकल गया उसको हम वापस नहीं ला सकते हैं, कोई भी नहीं ला सकता है। क्यों वो समय हमने क्यों निकाल दिया? क्योंकि हम इस समय का इंतज़ार कर रहे थे कि कब हमें चैप्टर्स बताए जाएंगे। काश हमने वो आठ चैप्टर पढ़े होते जो आपकी बुक में थे, आज उनमें से दो चैप्टर हट भी गए होते तो भी क्या वो छह चैप्टर हमें याद नहीं रहते? वो दो चैप्टर हमने पढ़े, उनसे हमें नुकसान क्या हो गया भला? उनसे हमें नुकसान क्या हुआ? हट गए तो हट गए, पढ़ा तो हमने नॉलेज ही है, लेकिन उस चक्कर में हमने उन छह चैप्टर को नहीं पढ़ा जो कि आपके कोर्स में आने थे। नुकसान में कौन रहा? वो रहे जो कि इंतजार कर रहे थे, समय निकालते जा रहे थे, कब हमें बताया जाएगा, कब बताया जाएगा, कब बताया जाएगा। अब आपको बता दिया तीन महीने हैं पेपर के और ये चैप्टर पढ़ लीजिए। कौन नुकसान में रहा? क्या वो कंपोजिशन पार्ट थे, जो राइटिंग पार्ट था, जो ग्रामर पार्ट था, और सब्जेक्ट के भी जो मुख्य बिंदु थे, क्या वो आगे काम नहीं आते? क्या वो ऐसी चीज़ें थी जो हट भी जाती तो भी हमें क्या नुकसान हो जाता? इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं, एक दो पार्ट तीन पार्ट हट भी गए, लेकिन आपने जितने पार्ट पढ़े थे उनके साथ में वो पार्ट तो कम से कम आपको दो बार, तीन बार, चार बार आपने पढ़ लिए, तो आप उन सबसे आगे हो जाएंगे जो हाथ पर हाथ धरे बैठे हुए थे। इसलिए इस टेंशन से बिल्कुल मुक्त होकर, बिल्कुल फ्री होकर अपनी स्टडी चालू कर दीजिए। जो आपका कोर्स आ चुका है, आपके सिलेबस आ चुके हैं, कोर्स चेंज भी हुआ है तो वो बुक्स भी आ चुकी है और उनके अकॉर्डिंग हम भी आपके लिए वीडियोस बना रहे हैं। जो चीज़ आनी है वो तो निश्चित आएगी। ऐसा भी हो सकता है पूरा कोर्स आए, अस्सी प्रतिशत आए, ये परिस्थितियाँ जैसी होगी वैसा आपके कोर्स आएगा, लेकिन आपके कोर्स तो निश्चित आएगा। हर सब्जेक्ट में कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो हटते नहीं हैं, वो आगे कैरी ऑन होते हुए चलते हैं, हम उन्हें भी मिस कर देते हैं क्योंकि हम सोचते हैं अभी तो काफ़ी समय है, अभी बहुत कुछ समय है, अभी क्लियर होने दो, और इसी वजह से समय निकलता जाता है और जब हमें बताया जाता है तो हम ज़्यादा कुछ नहीं कर पाते हैं।
इसीलिए समझदारी इसी में है कि हम हमारी पढ़ाई को कंटिन्यू रखें, जीत आपकी ही होगी। फ्रेंड्स, ये वीडियो आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल ऊपर करने के लिए, आपको पॉजिटिविटी की तरफ, सकारात्मकता की तरफ ले जाने के लिए बनाया है। आशा है आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। इसे आप ज़रूर लाइक शेयर करें और अपने चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.